मियुंग कहता है, ये वियर्ड है, मुझे खुद को नहीं पता मैं क्या चाहता हूँ। मियुंग वहाँ से उठते हुए कहता है कि मैं तुम्हारे लिए बाथ टब रेडी करता हूँ और वहाँ तुम्हारा इंतज़ार करता हूँ। जीते मियुंग का हाथ ग्रैब करता है और उसे पुश करता है, जिससे उसका हजून वाला टेक वहीं गिर जाता है। मियुंग कहता है, फिर से नहीं, मैं इससे नफरत करता हूँ। जीते कहता है, तुम पूछ रहे थे ना कि मैं अपने फैमिली मेम्बर्स को छोड़ के क्यों नहीं जाता? तुमने मुझसे पूछा कि मैं डरा हुआ हूँ या नहीं? हाँ, मुझे डर लगता है, मुझे हर रात बुरे सपने आते हैं और मैं सो नहीं पाता जब मेरे आसपास लोग होते हों। पर मैं उन लोगों से क्यों नहीं भाग रहा? ये कारण और भी डरावना है, ये काफ़ी टेरिफाइंग है। यह कहते हुए जीते की जबान लड़खड़ाने लगती है। वह मियुंग को हक करता है। मियुंग सोचता है उसके ट्रेम्बल करते शरीर को छूना ऐसा है जैसे कि किसी आग को छूने जैसा। यह मुझे दुखी कर रहा है। तुम मुझसे ज़्यादा मूर्ख लगते हो। जीते कहता है, मियुंग क्या तुम मुझ पर दया करते हो? मियुंग कहता है, तुमने कहा है ना कि मत करो। जीते कहता है, हाँ मैंने ही कहा था। मियुंग कहता है, लेकिन मैं तुम पर दया करता हूँ। मैं करना नहीं चाहता और मेरी हैसियत भी नहीं है कि मैं किसी और के बारे में सोचूं, लेकिन मुझे हैरानी होती है कि मैं आखिर लोगों के लिए ऐसी बातें क्यों सोचता हूँ। जीते कहता है, मुझे पता है तुम एक बहुत अच्छे इंसान हो क्योंकि तुम इसी तरीके के माहौल में पले बड़े हो। मैं तुम्हारी डेट को ढूंढ रहा हूँ और शायद इसमें ज़्यादा वक्त भी नहीं लगेगा, पर क्या मुझे अपने दुख का कभी कारण मिलेगा, मेरे दुखते हुए दिल का? और इसके बाद तुम क्या करने वाले हो? मतलब जब तुम्हारी डेट तुम्हें मिल जाएंगी उसके बाद क्या तुम यहाँ से चले जाओगे? क्या तुम भागने वाले हो इस बार कहीं बहुत दूर जहाँ कोई तुम्हें ढूंढ ना पाए? अगले सीन में हम देखते हैं कि क्लब में एक नया लड़का आता है जिसका नाम हाजून है। वही हाजून जिसका टैग मियूम के पास है। हाजून कहते हैं, जीते यहाँ है क्या? एक लेडी कहती है, मास्टर जीते तो अभी नहीं आए हैं और कई दिनों से वो यहाँ आते भी नहीं हैं। हाजून कहता है, जो भी हो मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और वो बास्टार्ड कहाँ पर है? जियान, हमारे सेल्स बढ़ाने के लिए मुझे उसकी ज़रूरत है। हाजून अपनी शक्ल मिरर में देखता और सोचता है, हे मैं ऐसा दिखाई देता हूँ? वेट, कहीं जीते को उस सुंदर लड़की से प्यार तो नहीं हो गया? मुझे नहीं पता था कि वो इन स्टफ में भी है, पर वो सुंदर सा लड़का मुझे काफ़ी फेमिलियर दिखाई दे रहा है। वह जियान को आता देखकर कहता है कि ये आ गया मेरा नया शुगर डैडी। मैंने तुम्हें काफ़ी दिनों से देखा है, मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। जियान कहता है, मैंने सुना कि तुम मुझे शुगर डैडी कह रहे थे।
हसुन कहते हैं, ओह तो तुमने सुन लिया। वैसे तुम मुझे जो भी ड्रिंक पिलाओ मैं खुशी खुशी पी लूँगा। यहाँ और भी सुंदर लड़के हैं, लेकिन तुम चाहो तो मैं तुम्हें अच्छा फील करवा सकता हूँ। तुम मुझे पैसे दे देना। जियान कहता नहीं, तुम काफ़ी वॉयलेंट हो। हसुन कहता है, कम ऑन, मुझे पता है कि मैं तुम्हें पसंद हूँ। मैं तो चाहता था कि जीते भी यहाँ आए, पर वो तो उस लड़के के साथ बिजी है। पर वो लड़का मुझे फेमिलियर क्यों लग रहा है? क्या वो हमारे क्लब का मेंबर था? पर वो काफ़ी इनोसेंट है इन चीज़ों के लिए। जियान कहता अपनी जबान चलाना बंद करो, तुम मुझे यहाँ प्लीज करने आए हो ना? हसून कहता है कि मैं काफ़ी अजीब बंदा हूँ, मतलब कि तुम मुझे कोई चीज़ करने के लिए मना करोगे तो मैं और वो करने चाहूँगा। जियान कहता है मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ कि अपनी लिमिट में रहो। इसके बाद वे दोनों साथ में कुछ प्राइवेट मोमेंट बिताते हैं। जियान को उसकी मोम ने नंबर से फ़ोन करती है। जियान कहता है मैं अभी काफ़ी थका हुआ हूँ। मोम कहती है मुझे तुमसे कोई ज़रूरी बात करनी है। जीते इन दिनों अपने घर से बाहर नहीं निकल रहा है, क्या कोई बात है? जियान कहता है वो पार्टी करके थक गया होगा, मैं उसका हर एक मूव देख रहा हूँ। उसने अभी तक कोई सस्पिशियस काम नहीं किया है, इसलिए मैं उस पर नज़र बनाए हुए हूँ। मोम कहती है इन दिनों काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में तुम्हें नहीं पता। मैंने तुम्हारे सेक्रेटरी को फायर कर दिया है और मैंने तुम्हारे लिए एक ऐसा बंदा भेजा है तो तुम्हारा ख्याल रखेगा। उसकी मॉम विलियम नाम के एक बंदे को वहां भेजती है, जो कि कब से सियान पर नजर गड़ाए हुए था। हसन कहता है ये तुम्हारी मॉम का सेक्रेटरी है ना, इसकी शक्ल माफिया जैसी है। जियान कहता है तुम अभी तक नहीं सीखे ना कि अपनी जबान पर लगाम कैसे लगाते हैं। हसन कहता है ओह मैं भूल गया था कि तुम्हारी मॉम फोन कॉल पर है। वैसे मैंने अभी तक उनको हमारे बारे में कुछ भी नहीं बताया कि हम दोनों क्लब में क्या क्या करते हैं। मैंने उनको ये भी बताया कि वो काफ़ी दिनों से क्लब नहीं आ रहा है। तुम अपने भाई के लिए इतना छुपाते क्यों हो? तुम तो मुझे पसंद भी नहीं करते, पर बात जब जीते की होती है तब तुम मुझसे मिलने चले आते हो, इसलिए मैंने सोचा कि इस बार तुम्हें क्या काम हो गया है। उस लड़की का नाम मी है ना, मुझे याद आ रहा है कि मैंने उसे कहीं देखा था। ये वही लड़का है ना जिसके पापा ने जीते को एक बार किडनैप किया था। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा कि अब वह जीते के करीब क्या कर रहा है। उस दिन जीते मरते मरते हुए बचा था। अब ये मत कहना कि वो उसे अब भी लाइक करता है। वहीं दूसरी ओर मीयुम जीते के शर्ट के बटन लगा रहा होता है। वह उसकी ओर झुकता है। जीते कहता है ये तुम क्या कर रहे हो? मीयुम कहता है ये बटन इसमें लग नहीं रहा है। जीते ही कहता है इसमें तो तुम्हें पूरी रात लग जाएगी। मीयुम कहता है मैं जल्दी करने की कोशिश करता हूँ। जीते कहता है नहीं, अपना टाइम लो, मैं भी किसी हड़बड़ी में नहीं हूँ। मीयुम कहता है फिर भी मुझे जल्दबाजी करनी चाहिए। वह मीयुम को रोमांटिकली ग्रैब करता है और हंसने लगता है। मीयुम कहता है हे, मेरा मजाक उड़ाना बंद करो।
ये बटन मुझसे बस लग नहीं रहा है और कोई कारण नहीं है। जीते कहता है, क्या मैं तुम्हें किस कर सकता हूँ? मियुम को याद आता है कि उसने ही कहा था, चलो ट्रेड करते हैं, तुम मेरे फादर को ढूंढोगे और उसके बदले में मैं तुम्हें फेवर दूंगा। मियुम कहता है, क्या तुम्हें याद है कि हमने एक डील की थी? जीते कहता है, ओ हाँ याद आया, तो चलो उस चीज़ को कंप्लीट करते हैं जो हम कल कंप्लीट कर नहीं पाए थे। जीते मियुम को प्लीज़ करने की कोशिश करता है। तभी किसी के दरवाजे के बाहर दस्तक होती है। मियुम कहता है, कोई बाहर खड़ा है, क्यों ना तुम उसे जवाब दो। जीते कहता है, वो मुझे नहीं बुला रहा, वो तुम्हें बुला रहा है। मियुम कहता है, तो क्या तुम साइड हट सकते हो? जीते कहता है, नहीं। रूम में से अजीबोगरीब आवाज़ें आ रही होती है। मियुम अपना हाथ बाहर निकाल के कहता है कि थैंक यू, अब तुम जा सकते हो। वो मैंने कुछ पहना नहीं है ना। स्टाफ मेंबर कहता है, क्या फ़र्क पड़ता है, हम लड़के ही तो है ना। जीते मियुम से कहता है कि एक बार मेरा नाम पुकारो, सिर्फ एक बार, मुझे मास्टर कहने की बजाय मेरे नाम से बुलाओ। चलो कोई बात नहीं अगर तुमसे ये नहीं हो रहा है तो। मियुम कहता है, जीते। ये सुनकर जीते थोड़ा सा शॉक्ड हो जाता है। वह उसे इस नज़रिए से देखता है जैसे कि वह ये सब सुनने के लिए काफ़ी दिनों से वेट कर रहा था। मियुम कहता है, तुम इतने सरप्राइज क्यों हो? जीते कहता है, एक बार फिर से मेरा नाम लो। मियुम हंसने लगता है। जीते कहता है, हे तुम मेरा नाम ले क्यों नहीं रहे हो? मियुम कहते, तुम ऐसा फेस क्यों बनाते हो जब मैं तुम्हें मना करता हूँ? जीते उससे बैक करता है कि मेरा नाम लो। मियुम कहता है, मुझे परेशान करना बंद करो पहले। जीते कहता है, मैं परेशान करना बंद कर दूंगा अगर तुम मुझे किस करो। मियुम उसे किस करने की कोशिश करता है पर जीते अपना फेस लिफ्ट करके कहता है, तुम इंतज़ार किसका कर रहे हो, चलो जो तुमने शुरू किया वो फिनिश करो। और उसके बाद क्या होता है ये हम जानेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए बने रहिए और देखते रहिए Nik Explained.